क्या आपने कभी बेसन का चीला इस तरह से बनाया है? थोड़े से मिक्सचर के साथ आप बहुत सारा चीला बनाकर रेडी कर सकते हैं। क्रिस्पी और बहुत ही टेस्टी ये चीला बनता है। इस चीले के साथ हरी चटनी की भी रेसिपी शेयर करूँगी। तो रेसिपी बनाने के लिए हम लेंगे आधा कप बेसन। बेसन को मैंने छान कर ले लिया है। बारीक सूजी मैं इसमें डाल रही हूँ आधा कप। सूजी से बेसन का चीला बहुत ही क्रिस्पी बनकर रेडी होगा। दो बड़े चम्मच इसमें बारीक चॉप की हुई प्याज डालेंगे। एक चौथाई कप है बारीक चॉप किया हुआ टमाटर। एक चौथाई कप है बारीक चॉप की हुई शिमला मिर्च। बारीक चॉप किया हुआ गाजर भी इसमें डालते हैं दो बड़े चम्मच। अदरक बारीक चॉप की हुई डालना है एक बड़ा चम्मच। एक चम्मच डालेंगे चिली फ्लेक्स। एक चम्मच है हरी मिर्च का पेस्ट या हरी मिर्चों को आप बारीक चॉप करके भी डाल सकते हैं। आधा चम्मच है काली मिर्चों का पाउडर, आधा चम्मच है अजवाइन। नमक एक चम्मच डालेंगे और थोड़े से बारीक चॉप किए हुए धनिया के पत्ते डाल देते हैं। ढाई कप इसमें पानी डाल देंगे। ये बैटर को हम थोड़ा पतला बनाएँगे। अच्छी तरह से ये बैटर को मिक्स कर लेते हैं। ढक कर इसे हमें रखना है करीब पंद्रह मिनट के लिए। पंद्रह मिनटों में सूजी के दाने अच्छी तरह से फूल जाएँगे। चीला बनाने से पहले चटनी बनाकर रेडी करते हैं। इसके लिए मुट्ठी भरकर धनिया के पत्ते लेंगे डंडियों के साथ। तीन है हरी मिर्चें, आधा चम्मच है जीरा, तीन लहसुन की कलियाँ डालेंगे, एक छोटा टुकड़ा है अदरक का। भुने हुए चने डाल लेते हैं एक चौथाई कप, पाँच से छह दाने ले लेते हैं काली मिर्चों के। आधे नींबू का रस इसमें निचोड़ते हैं। नमक आधा चम्मच ऐड कर लेंगे और थोड़ा सा इसमें पानी डाल देते हैं ताकि गाढ़ी सी हमारी हरी चटनी बनकर रेडी हो। एक चम्मच इसमें दही भी डाल लेते हैं। तो ग्राइंड करने के बाद चीले के साथ सर्व करने वाली हरी चटनी बनकर रेडी है। अब चीले के मिक्सचर की तरफ़ आते हैं। ढक्कन हटाने के बाद थोड़े से बारीक चॉप किए हुए धनिया के पत्ते और इसमें डाल देंगे और एक बार इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेते हैं ताकि कोई लंप ना रहे। अब चीला बनाने के लिए नॉन स्टिक पैन को मीडियम टू हाई फ्लेम पर रखेंगे। इसमें डालेंगे एक चम्मच तेल। तेल को अच्छी तरह से सारी जगह स्प्रेड कर लेना है। मिक्सचर को एक बार अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे क्योंकि सूजी के दाने नीचे बैठ जाते हैं। तो एक बड़ा चम्मच ये मिक्सचर उठाएँगे और इस तरह से हमें इसे पैन पर डाल देना है। पतला सा मिक्सचर है जल्दी जल्दी से ये फैल जाएगा। तो ये पूरे पैन पर हम ये मिक्सचर फैला लेते हैं। अब मीडियम टू हाई फ्लेम पर इसे दो मिनट के लिए हम पकने देंगे। ऊपर से आप देखेंगे तो इसमें छोटे छोटे से होल्स हमें नज़र आने लगेंगे, यानी कि बेसन का चीला पकना स्टार्ट हो गया है। इस टाइम पर हम साइड से और बीच में थोड़ा थोड़ा सा तेल डाल देंगे। करीब चार से पाँच मिनट के लिए एक तरफ़ से इसे मीडियम टू हाई फ्लेम पर हमें पकाना है। अब साइड से हम पैन पर से ये चीले को अलग करते जाएँगे इस स्पैचुला की मदद से। पूरे चीले को पैन से अलग करने के बाद हम इसे पलट लेंगे। पलटने के बाद हमें इसे मीडियम टू हाई फ्लेम पर पकाना है, बस दो से तीन मिनट के लिए। अब चीले को फिर से पलट लेते हैं, इसे इस तरह से फोल्ड कर देंगे। तो ये क्रिस्पी चीला हमारा बनकर रेडी है। इसी तरह से आप सारे चीले बनाकर रेडी कर लीजिए। मैं इसे सर्व कर रही हूँ टोमेटो चटनी और हमारी बनाई हुई चटपटी हरी चटनी के साथ। बहुत टेस्टी ये चीला बनता है।
आप इस क्रिस्पी इंस्टेंट बेसन रवा के चीले की रेसिपी को नाश्ते में सर्व कर लीजिए या फिर इसे आप स्नैक्स में भी सर्व कर सकते हैं।